ये चार संकेत बताते हैं कि शीघ्र ही आपका भाग्य खुलने वाला है। आपके जीवन की आर्थिक जो समस्याएं हैं, धन को लेकर जो प्रॉब्लम्स जीवन में चल रही हैं, वो सभी दूर होने वाली हैं। कौन से वह चार संकेत जो धनतेरस पर, छोटी दिवाली या बड़ी दिवाली पर आपको प्राप्त होते हैं, आपको दिखाई देते हैं, तो आपका भाग्य निश्चित ही प्रबल है, आपका भाग्य खुलने वाला है और माता महालक्ष्मी की, अष्टलक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर है, यह आपको जानना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कौन से चार संकेत हैं जो आपका भाग्य बदलने वाले हैं। सबसे पहला संकेत माना जाता है जो माता महालक्ष्मी का वाहन है, उल्लू। जी हाँ, उल्लू, लेकिन उसका कलर बहुत महत्व रखता है। यदि सफेद कलर का उल्लू पूरब दिशा में या उत्तर दिशा में आपको दिखाई देता है तो ये प्रबल भाग्य के लक्षण हैं कि प्रबल रूप से आपका भाग्य बदलने वाला है। आपने जो परिश्रम किया है, अब तक जो कठिनाइयां झेली हैं, उसका बहुत ही उत्तम परिणाम, उत्तम फल आपको मिलने वाला है। जो भी आप सोचेंगे वह आपके कार्य बनने वाले हैं, ऐसा ये संकेत आपको प्रदान करता है। माता महालक्ष्मी स्वयं आपके ऊपर प्रसन्न हो गई हैं, यह संकेत है कि आपको सफेद उल्लू दिखाई दिया है। चलिए अगला संकेत जानते हैं। अगला संकेत है सफेद छिपकली का दिखना। जी हाँ, घर में अक्सर हम देखते हैं काली छिपकलियां होती हैं, लेकिन दीपावली के आते आते सभी छिपकलियां लुप्त हो जाती हैं, छिप जाती हैं। लेकिन यदि दीपावली, धनतेरस या छोटी दिवाली के दिन आपको सफेद छिपकली के दर्शन होते हैं, सफेद छिपकली घर पर या कहीं भी चलती हुई या स्थिर रुकी हुई दिखाई देती है, तो यह भी आपके भाग्य को बढ़ाने वाला माना गया है। जी हाँ, आपका भाग्य खुलने वाला है, लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर हुई है, तभी आपको सफेद छिपकली के दर्शन हुए हैं। तो माता महालक्ष्मी का बहुत धन्यवाद करना चाहिए। चलिए जानते हैं अगला संकेत। अगला संकेत है सफेद छछूंदर। जी हाँ, सफेद छछूंदर या सफेद चूहा। यदि धनतेरस, दीपावली, छोटी या बड़ी दिवाली के दिन आपको दिखाई देते हैं तो ये भी बहुत ही उत्तम संकेत माने गए हैं। सफेद छछूंदर का दिखना प्रबल भाग्य का लक्षण है। लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर होने वाली है और धन से जुड़ी हुई सभी समस्याएं आपकी दूर होने वाली हैं। यह संकेत देता है सफेद चूहे या सफेद छछूंदर का आपको दिखाई देना। चलिए अगला संकेत जानते हैं। अगला संकेत है सफेद बिल्ली का दिखना। आपके घर के निकट, घर के आसपास या रास्ते में जाते हुए आपको सफेद बिल्ली के दर्शन हो जाते हैं दीपावली के दिन विशेष तौर से, या धनतेरस के दिन या छोटी दिवाली के दिन, तो आप समझिए कि वह सफेद बिल्ली नहीं है, उसके रूप में साक्षात लक्ष्मी का दर्शन आपको हुआ है। तो इसका संकेत यह है कि कहीं ना कहीं आपको गड़ा हुआ, कहीं ना कहीं आपको गिरा हुआ, कहीं ना कहीं आपका रुका हुआ धन है, तो वह आपको शीघ्र प्राप्त होने वाला है।
और आपके जो आमदनी के मार्ग हैं, चाहे आप नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं या पढ़ाते हैं, कोई भी आपका कार्य है तो उससे विशेष रूप से लक्ष्मी का आगमन होने वाला है। इसलिए इन चारों में से कोई भी चीज, उल्लू, छिपकली, छछूंदर या बिल्ली, इन चारों में से यदि कोई संकेत प्राप्त होते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर आप बताएं कि कौन सी चीज आपने दीपावली के दिन देखी है और माता महालक्ष्मी की कौन सी विशेष कृपा आपके ऊपर हुई है। कमेंट बॉक्स में जय मां महालक्ष्मी अवश्य लिखें ताकि आप पर महालक्ष्मी की विशेष कृपा बनी रहे। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने इष्ट मित्रों तक इस वीडियो को अवश्य भेजें ताकि माता महालक्ष्मी की विशेष कृपा आप पर भी बनी रहे। जय मां महालक्ष्मी।